ये दुनिया रहस्यों से भरी हुई है। यहाँ आपको ऐसी ऐसी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा, आपने कल्पना तक नहीं की होगी। वहीं कुछ सच्चाइयों के बारे में जानकर आप लोग हैरान भी हो जाएंगे और दंग तो बिल्कुल हो जाएंगे। इस दुनिया में कई देश हैं और देश की कई खूबियां हैं, तो कई ऐसे हैं जिनमें कई कमी भी है। लेकिन आज तक कभी ये सुना है आपने कि किसी देश में इंसान से ज़्यादा भेड़ों की संख्या है? यकीनन आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा, या आपको अगर विश्वास हो भी जाए तो आप इस चीज़ को मानेंगे नहीं। लेकिन इस दुनिया में एक देश है जहां इंसान से ज़्यादा भेड़ों की आबादी है। आइए हम आपको इस खबर में बताते हैं कि वो जगह कौन सी है और ऐसा क्यों है। यूं तो न्यूजीलैंड की गिनती सबसे खूबसूरत देशों में की जाती है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इंसानों की आबादी से ज़्यादा यहाँ भेड़ों की संख्या है। कहा जाता है कि न्यूजीलैंड में एक आदमी के मुताबिक 9 से 10 भेड़ हैं। यहाँ की आबादी तकरीबन 48 लाख है। आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यहाँ पर भेड़ों की आबादी कितनी हो सकती है। यह इकलौता ऐसा देश है जहाँ सबसे ज़्यादा महिलाओं को इज्जत दी जाती है। आपको ये भी बता दें कि न्यूजीलैंड पहला देश है जहां महिलाओं को वोटिंग का अधिकार मिला था। यदि आप कोई बिजनेस स्टार्टअप करना चाहते हैं तो महज एक दिन में आपका सारा पेपर वर्क भी यहाँ कंप्लीट हो जाता है। न्यूजीलैंड में ही पहली किन्नर महिला सांसद बनी थी। ऐसे तो दुनिया के नक्शे पर छोटे बड़े सैकड़ों देश हैं जो अपने आप में कई ज्यादा खूबियां बटोरे हुए हैं। हर जगह की अपनी खासियत है और इसके जरिए वे अपनी अलग पहचान दुनिया में रखते हैं। लेकिन न्यूजीलैंड दुनिया का इकलौता ऐसा देश है जहां इंसानों की आबादी से ज्यादा भेड़ों की आबादी है। पहले समय में न्यूजीलैंड में एक इंसान पर 9 से 10 भेड़ हुआ करते थे, लेकिन अब 5 औसतन हो गया है। 100 किलो मखाना और 65 किलो चीज एक भेड़ से वहां पर उत्पाद किया जा सकता है। इतना ही नहीं, न्यूजीलैंड की एक और खासियत है कि यहाँ पर भेड़ इतनी सारी है लेकिन सांप एक भी नहीं। घने जंगल होने के बाद भी सांप मिलना यहाँ पर बेहद मुश्किल है और यदि आपको सांप दिख भी जाता है तो आपको वहां पर इसे पुलिस के हवाले करना होगा। तो आपको ये जानकर कैसा लगा कि दुनिया में ऐसा एक देश है जहां पर इंसानों से ज्यादा भेड़ों की संख्या है? आप हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।